हेलो बैनोर राधे राधे नमस्कार अब मैं जर्माश्ट्मी के प्लक्ष में फिर फ्रोकी फ्रोक डिजाइनर फ्रोक सिखाने जा रही हो तो देखिए पर अभी नए डिजाइन मैंने त्यार किया है उसी तरह से गूल कटिंग किये प्रकार से या थाली से जैसे भी जितनी ब जागे की ही बार-बार बता रही हूं जिससे आपको बार-बार समझ आ जाए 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 सिर्फ पॉन इंच का गला काटना है गले का डिजाइन लगाना है डाप्टरी गले पर पॉन इंच और यहां से यहां तक आदा इंच यह कंधे के लिए छोबना है फिर एक इंच का यहां पर यह डाइन कीचकर यह वी बनाना इस तरह से देखिए पॉन इंच का यह एक इंच का यह और यह इस तरह से वी बना दिया है और यह कंधे सिर्फ आधा इंच के अ इसके बाद हमने कटिन कर दे अब यह देखें यह गला है हमारा पपी चिसे यह थोड़ा इसको जिसे गले में आराम से आजा है कट कर देंगे थोड़ा सा और पिर यहां पर चिछ बिटन लगा यह मैंने फूल लगाया है और इसमें जैसे पहले मेंने कियाता है यहां पर गले के हिसाब से एक सवा इंच के बाद ही डोट लगाया आपने यहां कट लगाएंगे यहां पर एक कट एक इंच के बाद यहां लगाएंगे एक कट यहां लगाएंगे यहां पर फिर यहां पर ठीक है और इसको इस तरह से पकड़ा आप इसको इसको इसमाद आपने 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 यहाप पर में बगादु में बगादु में इस्ट्रेसी लिया इस तरह से देखें इस तरह से देखें इसको हम पीछे इस तरह से करिया के पीछी बेल्ट कमल पर लगा देगे यह देखें यह पेल्ट है यह हमारा कनिया का चौक त्यार हो गया है यह देखें लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू रादे रादे देखो बेनों काना तयार हो गया है काना की फ्रॉक रेडी हो गया है और पैन के देखो कितनी सुन्दर लग रहे ननलाल तो यह बिना सुई धागे की सिली हुई बिना मशीन यूज किये हुए मैंने फ्रॉक आपको सिखाए देखें आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगली फ्रॉक आने के देखने के लिए वीडियो थेंक्यू रादे र